अनम्यूट कर लीजिएगा प्लीज़। उन्होंने एक अभी बड़ी बढ़िया भाषण दिया था, मैंने सुना था, मैं आपको एक मिनट के लिए टोक रहा हूँ। मोदी जी के मेहनत के मोदी जी की मेहनत के बारे में बोल रहे थे, कहते देखिए इस उम्र में मोदी जी कितना मेहनत करते हैं।
फर्राटा फर्राटा।
इस बहाने उन्होंने मोदी जी की उम्र पे भी टिप्पणी की जी।
<laughs> और और उन्होंने आज के कार्यक्रम में भी उनको भगवान के एक दूत की तरह उससे उनकी तुलना की है। तो अब आप कह सकते हैं कि शिवराज सिंह जी अपने आप को अपने आप की रक्षा करने के लिए अ, किस तरह के बयान और किस तरह के भाषण दे रहे हैं।
वाह।
मैं आपको ये बिल्कुल साफ कह सकता हूँ अ, अमरीश जी, कि जो मौजूदा स्थिति है अ अ, अरुण जी ने बिल्कुल ठीक बात कही है कि मध्य प्रदेश में जो माहौल है, उसमें कुल मिलाकर के एक निश्चित रूप से आम आदमी पार्टी जिस तरह से खेल करती है, वो वैसे खेल की गुंजाइश कम है और जो मुकाबला है वो सीधे-सीधे आमने-सामने का है। 1998 का जब चुनाव हो रहा था, तो सुषमा स्वराज अ, ने मुझसे कहा था कि भा मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को Congress नहीं हराती, बल्कि भारतीय जनता पार्टी को भारतीय जनता पार्टी ही हराती है। और क्या ही दिलचस्प बात है कि मा यही बात माधवराव सिंधिया ने मुझे कही कि मध्य प्रदेश में Congress को Congress नहीं हराती, बल्कि कांग Congress को Congress ही हराती है, भारतीय जनता पार्टी नहीं हराती। तो दोनों का इशारा अपने-अपने अंदर के समीकरणों और भीतरघात की ओर इशारा था उनका। जो बात आप कह रहे हैं कि क्या 5वीं बार शिवराज सिंह चौहान रिकॉर्ड बनाएँगे, रिकॉर्ड तो वो बना भी चुके हैं, इतना इतने बार तो कोई मुख्यमंत्री रहा नहीं। अ, लेकिन इस बार स्थितियाँ बदली हुई हैं और इस बार मैं आपको कह सकता हूँ, मैं आमतौर पर जातिगत आधार पर विश्लेषण नहीं करता, लेकिन पिछले कुछ वर, वर्षों से शिवराज सिंह की जो चौहान की जो सरकार है, वो ब्राह्मण विरोधी नजर आ रही है और बहुत ही खुलकर के अ, वो इस ऐसा कर रहे हैं। ज्योतिरादित्य सिंधिया के साथ सारे राजपूत हैं नहीं, तो ये एक दिलचस्प सी बात है कि ओबीसी कितना उनको बचा सकते हैं। दलित वोट बैंक जो है वो भी कोई भारतीय जनता पार्टी के साथ कभी मध्य प्रदेश का जो है, मैं सिर्फ मध्य प्रदेश के संदर्भ में बात कर रहा हूं कि जो दलित वर्ग है और वो कभी भी भारतीय जनता पार्टी का अंधभक्त नहीं रहा। हाँ, ये मैं कह सकता हूं निश्चित रूप से कि जो सांप्रदायिक आधार पर जो विभाजन है, दोनों संप्रदायों के, मतलब हिंदू और मुसलमान के आधार पर जो बंटवारा अ, अगर होगा तो मध्य प्रदेश में उसका असर है, निश्चित रूप से उसका असर होगा। और उसकी काट के रूप में Congress के पास अब क्या है वो देखना होगा, क्योंकि Congress के पास मुद्दे बहुत सारे हैं। देखिए, महंगाई इतना बड़ा मुद्दा है, मध्य प्रदेश का जो औसत नागरिक है वो या तो मध्यम वर्ग है या निम्न मध्यम वर्ग है। तो महंगाई से बहुत त्रस्त है। करप्शन एक तरह से आप कह सकते हैं कि लूट की खुली छूट है, जिसको आजकल रोज खबरें पढ़ते हैं, पटवारी से लेकर के छोटे-छोटे कर्मचारियों के यहाँ करोड़ों रुपए के वो मिल रहे हैं छापों में। तो लूट की खुली छूट मेरा ख्याल है नौकरशाही को मिली हुई है या राजनेताओं के कारण है। तो तीसरा कारण यह है कि अफसरशाही से लोग बहुत नाराज हैं। एक बेरोजगारी अपने आप में मुद्दा है, नौजवानों का कोई मसला समाधान उसका हो नहीं रहा है और वो अब इस तरह से बात करते हैं कि बुजुर्गों को तीर्थ कराने से अगर नौकरी मिल जाए। अभी एक आपको बता दूं उदाहरण के, शिवराज सिंह चौहान ने पिछले कार्यकाल में एक फैसला किया था। आमतौर पर पहले अट्ठावन साल में रिटायरमेंट होता था, फिर साठ साल किया, फिर बासठ साल किया, अब पैंसठ साल की उम्र तक भी कई वर्गों को उन्होंने रेट बढ़ा दिया है। अब इसलिए कि सरकार के पास उनको रिटायर करने के बाद देने के लिए पैसे नहीं हैं। तो नौजवानों में ये नाराजगी है कि अगर वो एक घर से, जिस घर से भले ही आप बुजुर्ग को रिटायर कर दें किसी को, लेकिन किसी नौजवान को तो नौकरी दे देते। और ये बहुत बड़ी, क्योंकि औसतन हर घर में एक बेरोजगार है। तो शिवराज सिंह के लिए चुनौतियां बहुत बड़ी हैं। जातिगत संतुलन उनके पास नहीं है। हालांकि ने वीडी शर्मा को जो प्रदेश अध्यक्ष के रूप में एक ब्राह्मण प्रदेश अध्यक्ष को भेजा है, लेकिन देखिए सरकार और अफसर तो मुख्यमंत्री के इशारे पर चलते हैं। तो वीडी शर्मा खुद बहुत अच्छे ही इंसान हैं और उनकी छवि भी बहुत अच्छी है, लेकिन वो उनकी सीमाएं हैं। तो उन सीमाओं के चलते वीडी शर्मा कोई बहुत मददगार साबित नहीं हो पाएंगे। अभी तीन चार दिनों से मध्य प्रदेश में पॉलिटिकल माहौल गरमाया हुआ है, रात रात भर मीटिंग्स चल रही हैं और तमाम गुटों को साधने की कवायद चल रही है। जो आपने शुरुआत में जो कमेंट किया था कि भगदड़ मच गई है, भगदड़ क्योंकि अभी भी जा रही है, लोगों को मनाया जा रहा है। जिस दिन हमने बात की थी उसके बाद से तो करीब करीब तीन सौ चार सौ लोग, बड़े बड़े अपने स्तर के लोग हैं, वो भारतीय जनता पार्टी छोड़ के जा चुके हैं। तो स्थिति कुल मिलाकर के भारतीय जनता पार्टी के लिए शिवराज सिंह चौहान के रहते मुझे अनुकूल नहीं लेती लगती। जैसे कि एक जमाने में congress में दिग्विजय सिंह के बारे में कहा जाता था, या दो हज़ार तीन में अगर जब भी दिग्विजय सिंह को आजमाया जाएगा तो congress निपट जाएगी, ये एक बात बहुत कॉमन सा पॉपुलर सा था। तो अब अगर congress ये बात ध्यान में रखती है कि अगर मान लीजिए उनके बयान ऐसे आते हैं कि जो एक तरह से अल्पसंख्यकों के पक्ष वाले, तो शायद मुझे लगता है कि congress के खिलाफ वो माहौल इस्तेमाल किया जा सकता है। और congress में कुछ लोग ऐसे हैं जो ऐसे बयान या तो उनसे दिलवाए जाते हैं या वो देते हैं, और वो बयान पार्टी के लिए बड़े घातक हो सकते हैं। ऐसे लोग, जैसे अभी एक उदाहरण तो भाई राजेंद्र जी ने या सुनील जी ने शायद दिया था कि इकतीस लोग अपने स्तर पे खड़े किए गए थे। ये मध्य प्रदेश में बहुत पुरानी प्रथा है कि चुनाव के पहले जब पार्टी का टिकट ना मिले तो अपने लोगों को खड़ा कर दो, अपनी मर्जी के, या तो अपने लोगों को टिकट ना मिले और या फिर उन लोगों को टिकट मिले जो आपको समर्थन नहीं करते, तो फिर उनके खिलाफ खड़ा कर दो। तो ये पुरानी परंपरा है congress में। तो ये एक congress को हरा, congress को congress ही हराती है, ये उस बात का एक सबूत है। और इस बार अगर ऐसा हुआ तो congress के लिए फिर अगले दस साल तक जमीन नहीं मिलेगी, क्योंकि शिवराज सिंह अगली बार मुख्यमंत्री बनने वाले हैं नहीं, कोई नया खून आएगा और बड़ा मुश्किल होगा फिर congress के लिए अपना उभर पाना उसके लिए। जी।
जी सुनील जी।